नमस्ते दोस्तों, आज हम देखेंगे एक केजी का आम का अचार और उसका मसाला भी हम घर पे ही बनाएंगे। क्या आपका भी अचार सालों साल नहीं टिकता है, उसमें फंगस लगती है या अचार ख़राब हो जाता है? या शुरुआती के दिनों में तो अचार अच्छे से बन जाता है, लेकिन जैसे जैसे वक्त निकलता है तो अचार ख़राब हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? इसको स्टोर कैसे करें ताकि अचार बिल्कुल भी ख़राब ना हो, सालों साल अचार परफेक्ट ही रहेगा। एक केजी का अचार मैंने आपके साथ शेयर किया है। इसी मेजरमेंट से आप दो से पाँच केजी तक का अचार भी बना सकते हैं। मसाला भी हमने घर पे ही बनाया है। आम का अचार बनाते वक्त हमें इस बात का ध्यान देना है कि हमें उसको बिल्कुल ही हाइजीनिक तरीके से अचार बनाना होता है। जैसे आप मार्केट से आम ऐसे फोड़ के लाइए या घर पर साबुत आम लाकर घर पे फोड़िए, तो आप पहले आम को अच्छे से धो लीजिएगा। बाद में जब भी आप उसको ऐसे फोड़ेंगे तो फोड़ने के बाद भी उसको अच्छे से धोना है, यानी कि हमें आम को पूरी तरह से हाइजीनिक बनाना है, यानी कि निर्जंतुक करना है। मैंने ये आम घर पर ही फोड़े हैं। पहले उनको प्लेन वाटर से वॉश किया, बाद में हम नमक के पानी से इसको एक बार फिर से वॉश करेंगे ताकि इसमें कोई भी जर्म्स या कोई भी धूल मिट्टी के कण ना हो। थोड़ी देर इसको ऐसे रगड़ना बिल्कुल भी नहीं होता है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। जब भी हम इसको पानी से वॉश करेंगे या नमक के पानी से वॉश करेंगे तो इसको हमें रगड़ना नहीं है, सिर्फ इसको पानी में डालकर निकाल लीजिएगा। आम का अचार बनाते वक्त सबसे महत्वपूर्ण टिप्स यही है कि इसे हमें हाइजीनिक तरीके से बनाना है। इसको हमें कोई भी गंदे कपड़े से या गंदे हाथ से नहीं धोना होता है। पहले हाथ को अच्छे से वॉश करिएगा और बाद में उसको आम का अचार बनाने के लिए आप ले लीजिएगा। देख सकते हैं हमने नमक के पानी से इसमें निकाल लिया है, एक छन्नी में डाल दिया है ताकि इसमें से पूरा पानी निकल जाए। मैंने आम घर पर ही फोड़े थे तो इतना सारा ये फैल गया है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो इसको ना इसको हमें थोड़ा सा सुखा लेना है। तो मैंने टॉवल पर ही घर में ही पंखे के नीचे इसको सुखा लिया है, यानी कि 10 से 15 मिनट लगेंगे। इसमें हमने जो पानी का यूज़ किया है ना, तो वो पानी पूरी तरह से ऑब्जर्व होना चाहिए, यानी कि निकल जाना चाहिए। तो अब लगाएंगे हम इस पर नमक और हल्दी। आम का अचार बनाने का ये सबसे पुराना तरीका है। इस तरीके से अगर आपने आम का अचार बना लिया तो यकीन मानिए सालों साल आम का अचार चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। ना ही आम के अचार को फंगस लगेगी, ना ही वो ख़राब होगा। कभी-कभी क्या होता है, आम के अचार ख़राब हो जाता है, उसमें से गंदी बास आती है या फिर उसमें फंगस भी लगता है, लेकिन इस तरीके से बनाएंगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो सभी टिप्स और टिप्स आप ध्यान पे रखिए और जो जो मैंने स्टेप बताए हैं वो स्टेप फॉलो करिएगा। देख सकते हैं थोड़ा सा दो चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी हमने इसमें डाला था, छोटे वाले चम्मच, और अच्छे से मिलाकर हमने इसको रख देना है पूरे पाँच से छः घंटे के लिए। देख सकते हैं नमक ने पानी छोड़ दिया है तो ये नमक का पानी हम छान लेते हैं। जी हाँ, ये पानी हम छान देंगे। कई लोग क्या करते हैं, ये पानी ऐसे ही रहने देते हैं और इसमें ही आगे का मसाला डालते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। ये स्टेप आपको ज़रूर से फॉलो करनी है। जो नमक और हल्दी का पानी निकला था वो हमने निकाल दिया है, उसके कोई ज़रूरत नहीं है। और बाद में इसको पाँच से छः घंटे के लिए पंखे के नीचे सुखाना है। यानी कि हम इस आम को दो बार सुखा रहे हैं, इसमें कोई भी पानी का अंश तक हमें नहीं रहने देना है। इसको पूरी तरह से सुखाना नहीं है, आप देख सकते हैं, लेकिन इसमें जो मॉइस्चर है मॉइस्चर ख़त्म होना चाहिए। घर में ही सुखाया था। तो चलिए अब हम बनाते हैं मसाला। तो मसाला बनाने के लिए देख सकते हैं दस से बारह मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली है, एक से डेढ़ इंच के करीब, या फिर आप देख सकते हैं वीडियो में ये दालचीनी का टुकड़ा लिया है, सात से आठ लवंग लिए हैं। अच्छे से रोस्ट करेंगे, ड्राई रोस्ट ही सभी मसाला करना है। थोड़ी देर तक इसको रोस्ट करेंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच सौंफ। बड़ी वाली सौंफ का यूज़ करना है, अगर नहीं है तो छोटी वाली सौंफ, जो बारीक सौंफ आती है ना, उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बड़ी वाली हो तो और भी अच्छा, उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी होती है। दो चम्मच ही हमने साबुत जीरा लेना है और ये कलौंजी है, यानी कि प्याज के बीज, इसको हमें भूनना नहीं होता है तो इसको हम साइड में रख देंगे और ये बाकी सारी चीज़ें थोड़ी देर भून लेते हैं, यानी कि इसमें बचा खुचा मॉइस्चर जो कुछ भी होगा वो निकल जाना चाहिए। इससे क्या होगा, हमारे आम का अचार सालों साल चलेगा। इस मसाले से अगर आपने अचार बनाया ना तो यकीन मानिए आप दूसरा कोई मसाला ट्राई ही नहीं करेंगे। बहुत ही ख़ास मसाला बनकर तैयार हो जाता है, इतना फ्लेवरफुल बनता है कि आपको भूनते वक्त ही पता लगेगा, इतना स्पेशल अरोमा इसमें से निकलता है ना, तो ये बहुत ही बढ़िया लगता है इसको भूनने के बाद। चलिए इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करना है। और यहाँ पे लिए हमने राई की ये जो दाल होती है ना, पीली वाली सरसों की दाल, ये मार्केट में रेडीमेड ही मिल जाती है, आप घर पे भी बना सकते हैं। इसको एक सेकंड के लिए हमें भूनना होता है क्योंकि जल्दी से जलने लगती है। इसको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं होता है क्योंकि नीचे से बहुत ही जल्दी लगती है और जलने लगती है। जलने के बाद ये कड़वा लगेगी, तो इसको एक से दो सेकंड के लिए हमने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया।
ताकि इसमें से भी मॉइस्चर निकल जाए। और यहाँ पे लिया है छोटा एक चम्मच हमने मेथी दाना। इसको भी हमें ज़्यादा भूनना नहीं होता है। अगर आपने मेथी दाना को ज़्यादा भून लिया तो कड़वा लगेगा। छोटी छोटी बातें मैं आपको सभी क्लियर में बता रही हूँ, तो आप इसको ध्यान से करिएगा और नहीं तो क्या होगा, आपका अचार अच्छा नहीं बनेगा और आप कहेंगे कि आम का अचार तो हमारा बिगड़ गया। ऐसा नहीं होगा, जैसा मैं बता रही हूँ उसी तरह से बनाइएगा। तो हमने क्या किया, जो मसाला पहले भुना था उसे डाल दिया और थोड़ा सा इसमें हमने राई का जो दाल होती है ना, सरसों की दाल जो हमने ली थी उसे डाल दी और ज़्यादा दाल हमने साबुत रखी है क्योंकि अचार में साबुत दाल भी अच्छी लगती है। और ये जो हमने कलौंजी ली थी इसे भी डाल देते हैं। नमक लिया है हमने यहाँ पे आधा कटोरी। एक केजी आम के लिए परफेक्ट मेजरमेंट से बनाया हुआ मसाला है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। एक चम्मच हमने इसमें हींग डाल दिया है, आधा कटोरी नमक और दो चम्मच डाल दिए है हल्दी।
आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में अचार बना रहे हैं तो सभी इंग्रेडिएंट बढ़ा दीजिएगा।
मिला मिलाते हैं अच्छे से। यहाँ पे बनकर तैयार है हमारा परफेक्ट अचार मसाला। तो यहाँ पे हमने एक केजी से थोड़ा सा कम और आधा केजी से ज़्यादा ऑयल गरम कर लिया है। आप वीडियो में देख सकते हैं। अचार बना रहे हैं तो इसमें ऑयल का प्रमाण ज़्यादा ही रहेगा क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। इससे भी आपका अचार ख़राब नहीं होगा। जो हमने मसाला बनाया है, इस मसाले को आप एक से दो महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, यानी कि अब बनाइएगा और जब आपका मन करे, यानी कि अगले महीने आप अचार का बना रहे हैं, इस महीने नहीं बना रहे तो पहले भी आप इसको बनाकर रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। लेकिन किसी भी एयरटाइट डब्बे में भरकर रखिएगा, इसमें कोई गीला चम्मच नहीं डालना होता है। देख सकते हैं तेल को हमने अच्छे से गर्म करना है और उसके बाद थोड़ा सा ठंडा करना है तेल को और बाद में ये मसाला डाल देना है। इस बात का ध्यान दीजिएगा, पहले तेल को अच्छे से गर्म करना है, उसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसमें मसाला डाल देना है। हमने ऊपर से हींग भी डाला था, आपने देखा, क्योंकि तेल में जब हींग पड़ता है तो उसका अरोमा और भी ज़्यादा निखर कर आता है। पहले हमने मसाले में भी हींग डाला है, लेकिन थोड़ा सा गरम तेल में हींग डालेंगे तो उसका अरोमा और भी ज़्यादा निखर के आएगा। देख सकते हैं अच्छे से हमने इस मसाले को तेल के साथ थोड़ा सा भून लेना है, क्योंकि तेल गरम है तो मसाला अपने आप ही भून जाएगा। अब हमें इसको पूरी तरह से ठंडा करना है और बाद में इस आगे का प्रोसेस करेंगे। पहले इसको हम ठंडा होने देते हैं, थोड़ी देर चलाएंगे। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है।
छोटी छोटी बातें होती है अचार बनाते वक्त हमें ध्यान में रखनी होती है। सभी बातों का आप ध्यान दीजिएगा। मैं आपको वीडियो में क्लियर में बता रही हूँ, डिटेल में बता रही हूँ, इसीलिए कि आप जब भी आम का अचार बनाएंगे तो आपका अचार भी परफेक्ट ही बनेगा। हल्के हाथ से हम इसको मिला रहे हैं। इस वक्त गैस की फ्लेम को तो बिल्कुल भी नहीं चलाना होता है, गैस की फ्लेम बंद है, सिर्फ ये कढ़ाई गैस पर रखी हुई है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। और इस अचार को हम थोड़ा सा मीठा बना रहे हैं, तो इसमें डाल दिया है हमने पाव के जी के करीब गुड़। मीठा अचार भी बहुत ही बढ़िया लगता है, खट्टा मीठा स्पाइसी बहुत ही टेस्टी अचार बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम इसको स्टोर करते हैं। तो स्टोर करने का तरीका आप देख सकते हैं, हमने ब-, इस बरनी में नीचे थोड़ा सा नमक डाल दिया था, करीब करीब छोटे दो चम्मच, और ऊपर से हमारा बना हुआ अचार डाल दिया है। इस तरह से आप अचार को स्टोर करेंगे तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ऊपर से भी थोड़ा सा एक से दो चम्मच, यानी कि छोटा वाला चम्मच जिससे हम चावल खाते हैं ना, उस चम्मच से दो चम्मच नमक ऊपर से डाल दीजिएगा, तो आपके अचार में बिल्कुल भी फंगस नहीं लगेगी, अचार ख़राब नहीं होगा। और शुरुआत के चार से पाँच दिन आप इसे किसी ठंडी जगह पे रखना है, जी, यानी कि किसी बर्तन में या बड़े से बर्तन में पानी ले लीजिएगा, उसमें इस बॉटल को रखना है, यानी कि आपको सिर्फ इसको ठंडे जगह पे रखना है। मेरे कहने का ये मतलब है। आपको पता होगा कि दादी नानी जब भी अचार बनाती थी तो वो उस ब-, कांच की बरनी या फिर वो चीनी की बरनी लेते थे तो उसके ऊपर एक कपड़ा भी डालते थे।
बात का ध्यान दीजिएगा कि इसमें कोई भी गीला चम्मच नहीं जाएगा, गीला हाथ नहीं जाएगा।
लेकिन तो आशा करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको मैंने डिटेल में बताई है और आपने वो अच्छे से फॉलो करके अचार भी बनाया है। तो कैसा बना आपका अचार प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए।